आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सिर्फ 5 मिनट में मोदक बनाने की रेसिपी। बिना गैस जलाए आप इसे फटाफट से बना सकते हैं। शाइन देखिए इसकी कितनी बढ़िया आ रही है। बिना चीनी के मैंने इसे बनाया है और ये देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच देसी घी का। थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं घी को और उसी के साथ यहाँ मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच यहाँ पे काजू और बादाम है। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो हमें इसे लो फ्लेम पे इसको भून लेना है जब तक इसमें थोड़ा सा कलर ना आ जाए। हल्का सा इसके ऊपर गोल्डन कलर आ जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। अब ये यहाँ पे भुन के तैयार है तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। इससे क्या होगा, काजू बादाम जो है थोड़ा सा इसमें क्रंचीनेस आ जाएगा क्योंकि जो मौसम है वो बरसाती चल रहा है। तो रखे रखे ये जो हैं एकदम सेले से हो जाते हैं। तो यहाँ मैंने निकाल लिया है। अब एक बाउल मैंने यहाँ पे भर के मुरमुरा लिया हुआ है। बस इसको डाल के हमें इसको भूनना है। मीडियम फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए दो मिनट हम इसको भून लेंगे ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसको भून लिया है। अब यहाँ पे मैं मिला रही हूँ दो बड़े चम्मच नारियल का बुरादा इसमें डालेंगे और इसको भी अभी इसमें भून लेंगे। पहले मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि नारियल का बुरादा जल जाता, तो इसीलिए मैंने जब मुरमुरे भून लिए उसके बाद नारियल का बुरादा डाल के भी भून लिया। अब ये यहाँ के यहाँ पे भुन के तैयार है। तो चलिए इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। और निकालने के बाद ठंडा ये हो गया है। अब इसको मैं मिक्सी में डाल दे रही हूँ और मिक्सी में डालने के बाद इसी के साथ यहाँ मैं डालूँगी जो हमने काजू बादाम भून के रखे थे वो डाल देंगे इसके अंदर। और यहाँ मैं डाल रही हूँ, अब गुड़ डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने हाफ़ कप गुड़ लिया हुआ है। ये पहले से ही बहुत सॉफ्ट है। यहाँ पे मैंने इसको कद्दूकस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत सॉफ्ट है। और आप चाहें तो इसकी जगह चीनी भी मिला सकते हैं, लेकिन मैं गुड़ में बना रही हूँ, ये हेल्दी भी बनेगा। और यहाँ पे मैंने देखिए एकदम इसको फाइन पीस के तैयार कर लिया। आप टेक्सचर देख सकते हैं, देखिए इस तरह का टेक्सचर हमें चाहिए यहाँ पे। ये देखिए मुरमुरे को भूनने से क्या होगा, जो उसका सेलावापन है वो ख़त्म हो जाएगा और एकदम बढ़िया से ये भुन के तैयार होगा। अब बाउल में निकाल लेती हूँ मैं यहाँ पे। ये देखिए थोड़ा सा गुड़ का पीस यहाँ पे रह गया है, इसको मैं इसी तरीके से स्पैचुला से आ, मिक्स कर ले रही हूँ। सॉफ्ट है तो ये आराम से मिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाएगा तो वो मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं डालूँगी एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ देसी घी का। तो यहाँ पे देसी घी को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप कोई भी मीठा बना रहे हैं तो देसी घी में बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगा। और ये हम भोग के लिए बना रहे हैं तो देसी घी में ही भोग का प्रसाद बनता है।
आप डालडा में भी इसको बना सकते हैं। तो तेल मत डालिएगा इसमें। और यहाँ मैंने कुछ देखिए ये पिस्ता काट के रखे हुए थे, वो डाल देंगे इसके अंदर ताकि मोदक जो है देखने में भी सुंदर लगे। तो यहाँ पे बस पिस्ते को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मैं देखिए मिक्स कर लिया मैंने इसको। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हमें इसका एक डो तैयार करना है। एक बहुत सॉफ्ट डो तो तैयार नहीं करना है, नहीं तो मोदक बनेंगे नहीं, बिखर जाएंगे। तो ये दूध जो है उबला हुआ दूध है और नॉर्मल टेम्परेचर पे है। बस यहाँ पे देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। एक साथ बहुत सारा दूध नहीं डालेंगे, नहीं तो जो मोदक का ये जो मिक्सचर है वो गीला हो जाएगा। बस यहाँ पे देखिए मिक्सचर जो है मैंने तैयार कर लिया है, आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके का ये कुछ आ, ऐसा तैयार होगा। अब यहाँ पे मैंने मोदक का मोल्ड ले लिया है, तो यहाँ पे बस इसमें डाल देंगे। बहुत आसानी से मार्केट में मोदक का मोल्ड मिल जाता है। तो यहाँ पे बस अच्छे से दबा दबा के अंदर ये भरेंगे हम। और अगर आप चाहें तो इसको हाथ से भी बना सकते हैं, रोल करके बस उसका ऊपर से पीक निकाल लें तो ये बन जाएगा। बहुत आसानी से घर पे हाथ से भी मोदक आप बना के तैयार कर सकते हैं। बस अच्छे से इसको भर लेना है और ये देखिए मोदक जो है बहुत ही बढ़िया सुंदर बन के तैयार होगा। बस आपको यहाँ पे अच्छे से दबाना है। अच्छे से दबा के जब आप यहाँ पे देखिए इसको निकालेंगे ना तो मोदक एकदम बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होंगे। चलिए इसको खोल लेते हैं और देखते हैं कैसा मोदक बन के तैयार हुआ है। बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगा। ये देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया एकदम परफेक्ट शेप इसका आ गया है। तो यहाँ देखिए शाइन आप देख सकते हैं, ये शाइन जो है घी की है, गुड़ की है और हेल्दी भी है। इसमें हमने कोई भी चीनी का यूज़ नहीं किया है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक करें मेरे चैनल को और वीडियो को भी, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये देखिए कितना बढ़िया यहाँ पे मोदक बन के तैयार हुआ है। Thank you.